हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरी YouTube channel Pharma sansaar में। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप अपना यहाँ पर टेस्ट लगा सकते हो, वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो कि आपके कितने क्वेश्चन सही रहे। तो वीडियो में बने रहें और फटाफट से जवाब देते रहें। यहाँ पर जो है पूरे जो आपके जो मेरे ऑप्शंस होंगे हम उनको भी डिस्कस करेंगे, उनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो होंगी वो हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिससे कि हमारे और भी जो है कॉन्सेप्ट क्लियर होते रहेंगे। The first question is the smallest living cell with cell wall और यहाँ पर जो ऑप्शन है इनमें से आपको बताना है। तो ऑप्शन है माइक्रोप्लाज्म, विरियोइड्स, ब्लू ग्रीन अलगी और बैक्टीरिया। स्मॉलेस्ट लिविंग सेल जिसके पास सेल वॉल भी है तो वो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर बैक्टीरिया। जो जीवाणु होते हैं उनके पास सेल वॉल भी प्रेजेंट होती है और सबसे स्मॉलेस्ट हैं साइज़ में। तो इसका जो साइज़ होता है पॉइंट फाइव से फाइव एम एम इसकी जो है पूरी लेंथ होती है। यहाँ पर बात करते हैं जो विरियोइड्स होते हैं वो आपके प्लांट पैथोजेंस होते हैं और इसके पास कोई सेल वॉल नहीं होती है। इससे जो सिर्फ एक ये रिस्पॉन्सिबल होता है एक डिजीज़ के लिए जो है हेपेटाइटिस डी, बहुत रेयर है। जो माइकोप्लाज्म होता है इसमें सेल वॉल नहीं होती है, इसमें भी सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती है और ये जीनस है बैक्टीरिया का ही। सो, यहाँ पर जो ब्लू ग्रीन अलगी है इसको हम साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं और ये इसकी एरोबिक कंडीशन के कारण इसका कलर जो है ग्रीन होता है। इसमें जो है इसकी जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, पॉइंट फाइव से सिक्सटी एम एम इसकी लेंथ होती है। Next question is sporogony in malarial parasite occur in, तो कहाँ पर होती है देखते हैं। ह्यूमन लीवर के अंदर, ह्यूमन रेड ब्लड सेल के अंदर, स्टमक ऑफ फीमेल एनाफिलिस या फिर stomach wall of female Anopheles. देखिए स्पोरोजोनी क्या होता है, ये होती है आपका सेक्सुअल और मॉस्किटो साइकिल भी बोलते हैं इसको, ठीक है, सेक्सुअल मॉस्किटो साइकिल बोलते हैं एक्चुअली इसको। और सीजोजोनी जो होती है वो होती है ह्यूमन लीवर के अंदर, जो तो इसका मतलब है कि जो ऑप्शन नंबर वन है वो गलत है क्योंकि सीजोजोनी बोलते हैं इसको जो ह्यूमन लीवर के अंदर होती है। तो जो स्पोरोजोनी होती स्पोरोजोनी होती है वो होती है stomach wall of female Anopheles, ठीक है। तो यहाँ पर जो मलेरिया का जो पैरासाइट है आपको पता है प्लाज्मोडियम के कारण होता है, ये होती है फीमेल एनाफिलिस जो है रिस्पॉन्सिबल होती है मलेरिया के लिए। सो, इसका जो सही जवाब है option number D, fourth. Sand fly is a causative agent of, sand fly जो है किसका कॉजेटिव एजेंट है? काला आजार, स्लीपिंग सिकनेस, टाइफॉइड या फिर डिसेंट्री, डायसेंट्री। जो सैंड फ्लाई होती है ये आपका जो इसको बोलते हैं आ, ब्लैक फीवर भी बोलते हैं इसको, काला आजार, ब्लैक फीवर। तो ब्लैक फीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है सैंड फ्लाई। इसमें क्या होता है, जो काला आजार, जो ब्लैक फीवर है, ये किसकी वजह से होता है, एक पैरासाइट होता है जिसको बोलते हैं लेशमेनेसिस बोलते हैं। जो सैंड फ्लाई होती है एक पैरासाइट को ट्रांसमिट करती है जिसको बोलते हैं लेशमिनेसिस, ठीक है। तो वो उसकी वजह से हमें जो है ब्लैक फीवर हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर वन इसके लिए सही होगा। A powder of which all particle pass through sieve number 120 is said to be, तो उसे क्या कहेंगे? Moderately coarse powder, moderately fine powder, fine powder या फिर वेरी फाइन पाउडर। देखिए इसके लिए जो मैंने सीव नंबर, पार्टिकल साइज कितने सीव नंबर से पास करेगा, कितने पार्टिकल साइज किस सीव नंबर से जाएगा, इसके लिए एक वीडियो बनाई हुई है, आप वहाँ से देख सकते हो, बिल्कुल ट्रिक के थ्रू वो आपको बताई हुई है, कभी नहीं भूलोगे। सबसे पहले आता है कोर्स, देन आता है मॉडरेटली कोर्स, फिर आता है मॉडरेटली फाइन, देन आता है फाइन और फिर आता है वेरी फाइन। इसके लिए वैल्यूज थी ten, twenty two, forty four, eighty और वन ट्वेंटी। तो फिफ्थ पे आया हमारे पास वेरी फाइन था और यहाँ पर वैल्यू आई वन ट्वेंटी। तो इसका मतलब हुआ, ये मैंने वीडियो में काफ़ी अच्छे से समझाया हुआ है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। वीडियो के लास्ट में, इस वीडियो के लास्ट में मैं सजेशन वीडियो में डाल दूँगी उसको, वीडियो को वहाँ से उसे ज़रूर देख लें। तो यहाँ पर जो है इसका मतलब हुआ कि ऑप्शन नंबर फोर, वन ट्वेंटी जो है वो कहाँ से, जो पाउडर है अगर सीव नंबर से वन ट्वेंटी से जा रहे हैं तो वो पाउडर कैसे होंगे, वेरी फाइन पाउडर होंगे। तो option number four. Next question is filter candles are made up of, यहाँ पर ऑप्शंस हैं thin flat cellulose acetate, metal rings, borosilicate या फिर कैसलगर। तो जो हमारे पास फिल्टर कैंडल्स होते हैं ये बने होते हैं पोर्सलिन के और कैसलगर के बने होते हैं, ये स्टरलाइजेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और हमारे पास जो सेलुलोज एसीटेट, जो ये थिन सेलुलोज एसीटेट होते हैं, ये मेम्ब्रेन फिल्टर भी बोलते हैं इनको, ये ऑयली एक्वस लिक्विड्स की स्टरलाइजेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो फिल्टर कैंडल्स होते हैं वो किस चीज़ के लिए किस चीज़ के बने होते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर इसके लिए सही जवाब होगा। फिल्टर कैंडल्स जो होते हैं वो कैसलगर के बने होते हैं। Next is Asava is which type of Ayurvedic dosage form. ये मैं आयुर्वेदिक डोसेज फॉर्म की आई थिंक अभी इससे पहले की दो तीन वीडियो छोड़ करके ये मैंने बनाई हुई है आयुर्वेदिक डोसेज फॉर्म, अगर नहीं देखी है तो उसे ज़रूर देख लें। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है Asava is which type of Ayurvedic dosage form. Option है सॉलिड, सेमी सॉलिड, लिक्विड और powder dosage form. So Asava जो है आपकी किस तरह की डोसेज फॉर्म है ये आपको यहाँ पर बताना है। अगर आपने वीडियो देखी होगी तो आप क्विक से यहाँ पर बता दोगे कि जो लिक्विड डोसेज फॉर्म है उसमें आते हैं हमारे असावा। <clears throat> इसमें लिक्विड डोसेज फॉर्म में मैंने काफ़ी चीज़ें बताई थी, असावा, अरिष्टा, अर्का, तेला और द्रवका, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको समझाई थी, बताई थी, ट्रिक के थ्रू भी आपको याद करवाई गई हैं। तो इसका जो सही जवाब हो गया वो हो गया option number third, liquid dosage form.
Next question is the correct statement with respect to hard gelatin capsule is. तो क्या है यहाँ पर बॉडी उसकी बड़ी होती है, लॉन्ग होती है, कैप लॉन्ग होती है, दोनों इक्वल होते हैं, या फिर बॉडी शॉर्टर होती है और वाइडर होती है। तो देखिए जो कैप्सूल होता है, हार्ड जेलाटिन कैप्सूल जो होता है वो होती है, इसकी बॉडी जो होती है वो बड़ी होती है, लॉन्ग होती है, बॉडी लॉन्ग होती है, कैप शॉर्ट होती है। सो इसका option number one is right. Which is known as separate salt, इसमें से आपको बताना है सेपरेट सॉल्ट किसे कहते हैं। Hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid या acetic acid. So H C L जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है उसे सेपरेट सॉल्ट भी बोलते हैं। जो सल्फ्यूरिक एसिड होता है मेडिसिनल, इसका जो यूज़ होता है ये रिफाइनिंग में इस्तेमाल किया जाता है, या फिर मेडिसिन, मेडिसिन सॉरी वो मेडिसिन के अंदर तो इसमें जैसे कन्वर्जन की कोई मेडिसिन बनाई है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो यूज़ इस्तेमाल की जाती है मेडिसिन, उसमें भी इसका मेडिसिनली कुछ पार्ट इस, मतलब थोड़ी सी क्वांटिटी इसके लिए इस्तेमाल की जाती है सल्फ्यूरिक एसिड की। नाइट्रिक एसिड के बारे में अगर देख लेते हैं तो जो इसका डायल्यूटेड, डायल्यूट, जब इसका नाइट्रिक एसिड को थोड़ा डाइल्यूट करते हैं तो यूज़ किया जाता है इसको डायपेप्सिया में, ठीक है। और नाइट्रिक एसिड का बहुत मेडिसिनल यूज़ वो है जो ये वार्ट होते हैं। वार्ट किस वजह से होते हैं? ये ह्यूमन पेपिलोमा जो वायरस होता है उसकी वजह से वार्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो वायरस होता है ये क्या करता है, बहुत ज़्यादा केराटिन को डेवलप कर देता है, तो स्किन के टॉप पे निकाल देता है। तो वो जो केराटिन प्रोटीन होता है उसको जो है वो आपके स्किन पे बिल्कुल दिखाई देता है, आपको मसा बोलते हैं जिसको हम, कि वो मसा सा निकल गया, वो वार्ट जो निकल जाता है स्किन के ऊपर, वो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस की वजह से होता है। तो वो नाइट्रिक एसिड इसके ऊपर इस्तेमाल किया जाता है, उससे वो उसको भस्म कर दिया जाता है। So next question is formula of Rochelle salt. Rochelle salt का फॉर्मूला, ये भी इस पर भी वीडियो बना चुकी हूँ, सारे सॉल्ट मैंने बता रखे हैं, जितने भी सोडियम क्लोराइड, जितने भी रोचेले साल्ट हैं, जिप्सम, इप्सम साल्ट है, सब कुछ बात की गई है, आप वीडियो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर जो है रोचेले साल्ट का फॉर्मूला बताना है, C four H four O six potassium sodium dot four H two है, सॉरी यहाँ पर ओप्स ये ओ लगाना तो भूल ही गई, फोर एच टू ओ है। और next is C two H two O six potassium sodium four H two O, C four H two O six potassium sodium four H two O, या फिर C two H four O six potassium sodium four H two O. तो जो रोसेले साल्ट होता है इसमें जो है सी फोर होते हैं, एच फोर होते हैं, ओ सिक्स होते हैं, potassium sodium four H two O रहता है, सी बी फोर होते हैं, एच बी फोर होते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन जो है इसके लिए सही जवाब है। देखिए रोशेले साल्ट का इस्तेमाल किस में होता है ये नहीं पूछा है, उसका फॉर्मूला क्या है वो पूछ लिया। Sodium metaphosphate is used in, तो next question is so anti caries में एंटासिड, डिसेंसिटाइजर्स और डेंटिफ्राइसिस। तो जो सोडियम मेटा फॉस्फेट है उसका इस्तेमाल किया जाता है डेंटिफ्राइसिस में। तो आई होप आपको जो है वीडियो पसंद आई होगी, इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्रिपरेशन के लिए बने रहें। आप जो है डेली अगर आपको एक क्वेश्चन भी पता चल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, पर जुड़े रहें। डेली जो है दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन या फिर एक वीडियो देख लें तो इससे जो है प्रिपरेशन बनी रहती है, टच में रहते हैं आप लोग। और all the best, keep learning, keep shining. और चैनल को अगर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.